नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। आइए आपको हम बताते हैं मोबाइल हैंग करता है उसको कैसे ठीक करेंगे। और मोबाइल हैंग करता है तो बिना आप मैकेनिक के पास गए हुए, बिना किसी दुकान पे गए हुए, आप अपने घर पे बैठे मोबाइल को कैसे ठीक कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने हैं वाले हैं। तो जो लोग मोबाइल यूज़ करते हैं उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंस वीडियो है, तो पूरा प्लीज़ वीडियो को देखें और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे वीडियो में बने रहने के लिए आप बेल आइकन दबाना ना भूलें और सब्सक्राइब ज़रूर करें हमारे चैनल पर। तो चलिए शुरू करते हैं। कभी भी टच वाला मोबाइल आप यूज़ करते हैं तो सब में एक लिमिटेशन होता है। किसी में दो जी बी रैम होता है, किसी में चार जी बी रैम होता है, किसी में छः जी बी रैम होता है, किसी में आठ जी बी रैम होता है। अब तो कुछ फ़ोन आ गए हैं, कुछ मोबाइल जिसमें बारह जी बी भी रैम होता है। रैम और रोम मोबाइल में दो तरीके की मेमोरी होती है, एक तो random access memory, read only memory. तो जो मेमोरी होती है रैम, जैसे बोलते हैं दो जी बी और सोलह जी बी, दो जी बी बत्तीस जी बी, चार जी बी चौंसठ जी बी। तो जो चार जी बी डेटा होता है ये बेसिकली एप्लीकेशन को यूज़ करने के लिए, एप्लीकेशन को रन करने के लिए होता है। अगर आप अगर 2024 की बात करें तो अभी अगर हम व्हाट्सएप यूज़ करते हैं तो अभी जो व्हाट्सएप में जो डेटा यूज़ होता है वो सौ एम बी के आसपास यूज होता है, जबकि आज से दो साल पहले जब हम व्हाट्सएप यूज़ करते थे उसमें व्हाट्सएप का डेटा चौंतीस एम बी का फाइल था, सैंतालीस एम बी का फाइल था, बत्तीस एम बी का फाइल था। तो जिस तरीके से एप्लीकेशन का साइज़ बढ़ जाता है, अगर आपका फ़ोन लेटेस्ट होगा तो उसमें मेमोरी आपको ज़्यादा चाहिए, क्योंकि जो आपका एप्लीकेशन है वो ज़्यादा एप्लीकेशन आपका यूज़ करेगा रैम में। तो कोशिश करें जब भी आप मोबाइल खरीदें तो ज़्यादा रैम की वाली मेमोरी खरीदें आप, तो आपका मोबाइल हैंग नहीं करेगा। अगर आपके मोबाइल में दो जी बी मेमोरी है, अगर आपने चार पांच एप्लीकेशन यूज़ कर लिए तो आपका फ़ोन स्लो हो जाएगा। अगर वही मेमोरी आपके यहाँ रैम दो जी बी की जगह चार जी बी होगा तो एप्लीकेशन थोड़े ज़्यादा ही आपके यूज़ होंगे। अगर चार जी बी की जगह छः जी बी यूज़ होगा आपका तो एप्लीकेशन और थोड़ा ज़्यादा होगा। और एक चीज़ और, कभी भी आपका मोबाइल हैंग करे तो आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था, ब्राउज़र में जाकर के हिस्ट्री को क्लीन करना है, ब्राउज़र में जाकर के जितने विंडोज़ खुले होंगे सबको क्लोज़ करना है आपको। और तीसरा एक और ऑप्शन यूज़ करना है, फ़ोन के अंदर मोबाइल का मेमोरी कार्ड निकाल करके फ़ोन का डेटा आप चेक करेंगे तो जो डेटा होगा यूज आपका मोबाइल का, जैसे मेमोरी आपने यूज़ निकाल दिया है तो जो आपका फ़ोन का इंटरनल मेमोरी है वो इंटरनल मेमोरी कम यूज़ करेंगे तो आपका फ़ोन कभी हैंग नहीं करेगा। अगर आपके फ़ोन में एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी है और अगर आपने ज़्यादातर फ़ोटो यूज़ किया है तो टाइम टू अकॉर्डिंग आप इसमें से मेमोरी रिमूव करके अपने डेस्कटॉप पे सेव कर लें, लैपटॉप पे सेव कर लें या गूगल क्लाउड पे सेव कर लें।
अगर आपका मोबाइल पे मेमोरी स्टोर होगा, जैसे एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी है, आपने चौंसठ जी बी का कोई शादी का वीडियो डाल दिया, कोई कहीं गए उसका वीडियो डाल दिया, तो इस सबसे क्या होगा, आपके फ़ोन पे लोड पड़ेगा, आपके फ़ोन पे इंटरनेट भी स्पीड कम हो जाएगी। तो फ़ोन का मेमोरी आप यूज़ करें, कम से कम यूज़ करें। अगर आपका एक सौ अट्ठाईस जी बी है, अगर आपका दो सौ छप्पन जी बी है, अगर आपका चौंसठ जी बी है तो ठीक है। अगर आपका मेमोरी दो जी बी सोलह जी बी है, दो जी बी बत्तीस जी बी है, तीन जी बी बत्तीस जी बी है, तीन जी बी सोलह जी बी है, अगर इस तरह के मोबाइल आप मेमोरी यूज़ करते हैं तो आपको एक बात ध्यान रखनी होगी, आपको एक्सटर्नल मेमोरी यूज़ करनी होगी। और जो आपका डेटा है, जैसे आप कैमरा सेटिंग में जा कर के वहाँ पे कैमरा सेटिंग में जाके स्टोरेज पे सेटिंग करेंगे तो आपका मेमोरी इन यूज़ में आप कर दीजिए फ़ोन मेमोरी की जगह मेमोरी कार्ड। रिकॉर्डिंग सेटिंग आप करते हैं तो मेमोरी इन यूज़ में आप कर देंगे आप memory card setting. Video recording आप कर सकते हैं तो वहाँ पे भी एक फ़ंक्शन है, जैसे वीडियो रिकॉर्डिंग में क्लिक करेंगे वहाँ पे ऑप्शन आएगा, उसमें आप आएगा मेमोरी इन यूज़, तो उसमें आप क्या कर देंगे फ़ोन रिकॉर्ड, फो, फ़ोन की जगह आप सब जगह मेमोरी कार्ड सेट कर देंगे। अगर आपका जितना बड़ा फ़ोन है, जैसे एक सौ अट्ठाईस जी बी का भी है, तब भी आप एक सौ अट्ठाईस जी बी मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। मेमोरी कार्ड में आप कोशिश करें ज़्यादातर डेटा यूज़ करने के लिए, आपका फ़ोन कभी स्लो नहीं होगा। फ़ोन का जो मेमोरी है, जितना इंटरनल मेमोरी रैम आप जितना खाली रखेंगे, फ़ोन आपका स्पीड बहुत अच्छा होगा। एग्जाम्पल के लिए मैं इसका लाइव प्रूफ बता रहा हूँ। अभी मैंने एक फ़ोन लिया है वन प्लस का, जिसमें दो सौ छप्पन जी बी मेमोरी है और तो ये हैंग नहीं करता। बट अगर फ़ोन का इंटरनल मेमोरी अगर मैंने इसमें एक सौ अट्ठाईस जी बी यूज़ कर लिया तो फ़ोन ये स्लो हो जाएगा। तो कोशिश करें हर एक फ़ोन में आप मेमोरी कार्ड आप ज़रूर लगाएं। एक सौ अट्ठाईस जी बी का, दो सौ छप्पन जी बी का मेमोरी कार्ड अब मार्केट में भी अवेलेबल है। अगर आप चौंसठ जी बी का मेमोरी यूज़ करते हैं तो पाँच सौ छः सौ का ही है। तो मेमोरी कार्ड लगा करके फ़ोन यूज़ करें, आपका फ़ोन स्लो नहीं होगा। और जितने भी पुराने मोबाइल यूज़ करने वाले हैं उनको खास करके पुराने मोबाइल में मेमोरी कार्ड यूज़ करना ही है, ताकि मेमोरी कार्ड यूज़ करने से आपका फ़ोन कभी हैंग नहीं करेगा। तो ये वीडियो उन सभी दोस्तों के लिए बहुत इंपॉर्टेंस है जो मोबाइल यूज़ करते हैं। कोशिश करें मोबाइल का रैम रोम बिल्कुल यूज़ ना करें, कम यूज़ करें, तो आपकी फ़ोन स्पीड काफ़ी अच्छी होगी। कोई बीस हज़ार का फ़ोन यूज़ करता है, आपके पास अगर पाँच हज़ार का भी फ़ोन है तो भी आपकी स्पीड बहुत अच्छी होगी। बट उसमें आपको एक चीज़ खास करके ध्यान रखना, आपको मेमोरी कार्ड फ़ोन में डाल के रखना है। कैमरा में मेमोरी, वॉइस रिकॉर्डिंग में मेमोरी, वीडियो रिकॉर्डिंग में मेमोरी, किसी भी डेटा में जो आपका मेमोरी यूज़ करना है वो मेमोरी कार्ड को यूज़ करें, फ़ोन मेमोरी कभी ना यूज़ करें, जिससे आपका फ़ोन स्लो कभी नहीं रहेगा। और आपको अपडेट जो आपका प्ले स्टोर पे जो एप्लीकेशंस है इसको आप अपडेट करते रहें। जो फ़ोन मेमोरी है आपका, जैसे आपने शुरू में डाला था चालीस एम बी का मेमोरी, कोई अगर व्हाट्सएप का डाला था, आज के डेट में व्हाट्सएप वाला मेमोरी जो है वो सत्तर एम बी का है। तो व्हाट्सएप वाला डेटा जैसे ही आप अपडेट करेंगे तो वो फाइल आपका सत्तर एम बी में हो जाएगा। तो फ़ोन मेमोरी आपका वैसे भी बढ़ता रहेगा, रैम आपका वैसे ही यूज़ होता रहेगा। तो कोशिश करें मोबाइल की मेमोरी को कम यूज़ करें और हर एक लोगों से रिक्वेस्ट है कि मोबाइल में आप मेमोरी कार्ड लगाएं और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, उनका मोबाइल कभी हैंग ना करें। और इस वीडियो के अकॉर्डिंग और कभी भी आप रैम वाला फ़ोन खरीदते हैं तो कोशिश करें चार जी बी रैम हो, छः जी बी रैम हो, तो ज़्यादा अच्छा फ़ोन का स्पीड होगा। दो जी बी तो अब तो खैर स्लो होगा क्योंकि अब तो फ़ोन की प्रोसेसिंग बहुत अच्छी बढ़ गई है, नेट की स्पीड भी बहुत अच्छी हो गई है, बट फ़ोन का आपका रैम बहुत इंपॉर्टेंस है। तो इसलिए रैम को आप इम्प्रूवमेंट करने के लिए मेमोरी कार्ड ज़रूर लगाएं अगर दो जी बी तीन जी बी का है। तो इस वीडियो के साथ मैं यहीं पे अपना बात क्लोज़ करता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें।